तो आज मैं रिवीव करूंगी मुसरत मिजबा सिल्क फांडेशन का इस एक्चली वीडियो तो मैं जल्दी जल्दी इसके सारे पॉजटिव और नेगटिव पॉइंट्स आपके साथ शेयर करूंगी तो आपको पता चलेगा कि यह फांडेशन आपको खरीदने से पहले क्या क चाहिए और किन वादों का ख्याल रखना चाहिए और आपको यह खरीदनी चाहिए या नहीं और यह अफोर्डिबल है नहीं है और इसकी प्राइस सारा कुछ मैं नीचे डिस्क्रिप्शन पर मैं लिंक कर दूंगे आप वहां पर जाकर इसको चेक सब कर सकते हो तो जलिए स तो यहां पर प्लास्टिक कैप है और नीचे यहां पर पंप लगा हुआ है थीक है तो यह इस तरीके से मैट सी पैकिंग है जो कि गंदी हो जाए तो बिल्कुल बुरी सी लगती है और साफ भी बहुत एसली नहीं होती है तो यहां पर मैना सीट इस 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 सकीशर कर सकते कर सकते और इसका सीट आपको लइट लग दार्ट है काफी तो यह मैशेर की हें तो मैंने चाल करना है अपने अपनी अपनी साप्राप्वीactor ह 지나 का कलर लेना एक टोन से तो अप多ल लाइट लेना स्टाप्व ऐस जहारा नहित पीज़ गाशित एकस्टर लाइट है और लिक्विड और वाटरी टेक्चर और जब अप्लिकेशन कर लेते हो तो उसके बार यह सारा ब्लैंड कर लेते हो तो यह स्किन 되어 स्किन मर्ज हो जाता है शिन यह तो यहां पर मैं कुछ थोड़ा सा स्वाच करके आपको चेकर देखती हूं कि यह किस तहीं किस तहीं कि लगता है क्या अप्सकि लिए और मैं सके आपको तिखाओंगी कि इसके उससद से इसके जोड़ार टॉनगी और शीया पर मैं इसके बाद मैं इसको जैए एक कर लोगी नहीं यहां पर मैं इन यहां पर मैं अपने हाथ पर लूँगी तो यहां पर काफी light लेग रही है इसको मैं इस तरीके से mix कर लूँगी और पर मैं इसको अच्छे से apply कर लूँगी तो आप इसका result देखेंगे किस तरीके से यह और यहां पर पहुत है तो यहीं मेरा रिव्यू है तो यहीं मेरा रिव्यू है इस पाइब है कि affordable नहीं है तो मैं recommend नहीं करती बागी oily skin के लिए अच्छी foundation है इसके इलावा भी affordable और अच्छी foundation के रिव्यू में चैनल पर कर चुकी हूँ तो आप वो भी जरूर चेकीजिएगा तो आई होप कि आपको वीडियो पसंद नहीं